हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है express entry reality and facts. आज मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि express entry system कैसे वर्क करती है, या मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि C R S score cut off क्या होता है, आपको CRS score बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए, आपकी एजुकेशन क्या चाहिए, आईएलटीएस में कितने बैंड स्कोर चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि ये सारी चीज़ें ऑनलाइन, यूट्यूब, गूगल, ये सब जगह पे अवेलेबल है। मैं आपको ये बताऊंगा कि गवर्नमेंट ऑफ कनाडा की express entry लॉन्च करने के लिए क्या एक्सपेक्टेशंस थी और क्या एक्सपेक्टेशंस है और आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो। तो गवर्नमेंट की एक्सपेक्टेशन और आपकी स्टैंडिंग और बीच में जो जो भी एजेंट्स है जो सो कॉल बोलते हैं कि हम आपका करवा देंगे, उनकी क्या प्रोजेक्शन है, आपको वो किस तरह से प्रोजेक्ट करते हैं और फिर आप उस ट्रैप में कैसे फंस जाते हो, ये मैं आपको बताऊंगा कि इसको अवॉइड करने के लिए क्या करना चाहिए। ठीक है, तो बेसिकली मुझे डेली बेसिस पे बहुत सारे कॉल आ जाते हैं कि सर हमारी 430 पॉइंट से 410 पॉइंट से CRS में या 380 पॉइंट से, ठीक है, हम एक डेढ़ साल से इसके पीछे लगे हुए हैं, हमारी क्वालिफिकेशन मीट हो रही है, हमारी अच्छी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी है, लेकिन हमारा कुछ नहीं हो रहा है सर, हम तो कनाडा आना चाहते हैं लेकिन बस हमने पैसे दे के रखे हैं किसी एजेंट को और हमारा कुछ हो नहीं रहा है। जब ये सारी क्वेश्चंस मुझे आते हैं तो मैं उनसे पर्सनली बातें करता हूँ। बहुत सारे बहुत सारे क्लाइंट है तो मैंने उनसे पर्सनली बातें की तो फिर मुझे एक चीज़ कॉमन में पता कॉमन पता चली। बहुत सारे क्लाइंट्स, मोस्टली बहुतांश लोगों की यही सिचुएशन है जो मैं अभी आपको बताऊंगा, शॉर्ट में बताऊंगा कि वो जब सोचते हैं कि उनको कनाडा जाना है तो बेसिकली क्या होता है कि कनाडा जाने के बाद वो गूगल सर्च करते हैं, फिर गूगल सर्च करने के बाद एक ऑटोमेटिक गूगल का, फेसबुक का एक ऑटोमेटेड सिस्टम है कि तुम गूगल में कुछ सर्च करोगे आपको फेसबुक में ऑटोमेटिक उसके एड्स आते जाएंगे, है ना। तो फिर ये कॉर्पोरेट कंपनी उसी का फ़ायदा उठाते हैं कि लोगों के जो के इमोशंस है, लोगों के जो की चाहत है, है ना, तो कॉर्पोरेट कंपनीज फिर आपके ऊपर उसके एडवर्टीजमेंट आ जा, आ जाती है, वो एडवर्टीजमेंट हावी हो जाती है, फिर आप उससे इंस्पायर होके, वो एडवर्टीजमेंट से इंस्पायर होके आप किसी कॉर्पोरेट ऑफिस को कांटेक्ट करते हो, ठीक है। फिर फिर चालू हो जाता है एक ट्रैप, ओके, कि कॉर्पोरेट ऑफिस में जाओगे वहाँ पे बहुत अच्छा सा वेटिंग लॉन्च होता है, स्मार्ट रिसेप्शनिस्ट होती है, है ना, कॉर्पोरेट कल्चर होता है, तो आप देखते हो कि चलो ठीक है, आपको फिर कोई अप्रोच करता है सेल्स एजेंट। अब ये सेल्स एजेंट भी होते हैं ना, ये सेल्स एजेंट बहुत ही कन्विंसिंग पावर रखते हैं, है ना। उनको जॉब उसी बेसिस पे मिलती है कि उनकी कन्विंसिंग पावर इनक्रेडिबल होती है। तो आपके पास अगर उनके पास कोई बंदा भी बंदा भी आ जाए, कोई भी बंदा आ जाए जिसकी सिर्फ ग्रेड ट्वेल्थ की एजुकेशन है, थोड़ी अच्छी खासी इंग्लिश है, ठीक है, एक दो साल का एक्सपीरियंस है, तो उनको भी वो कन्विंस करते हैं कि या you are qualified for express entry, you are qualified for FSW, we will take you to Canada within one year. Okay, ये इस तरीके से वो कन्विंस करते हैं। कन्विंसिंग पावर उनकी ऑसम होती है, ठीक है, इसी के लिए तो उनको जॉब मिलता है। नहीं तो सोचो, अगर वो बंदा जो सेल्स एजेंट है उसके खुद की भी तो इंग्लिश अच्छी होती है, उन्होंने भी तो एमबीए किया होता है, ठीक है, वो बंदे ने खुद ने एमबीए किया होता है, उसकी इंग्लिश अच्छी होती है, उसके पास तीन चार साल का एक्सपीरियंस होता है मार्केटिंग में, जो कि स्किल लेवल में आता है, तो वो बंदा क्यों नहीं आया कनाडा, राइट? क्योंकि इट्स नॉट ईजी। वो जिस तरीके से आपको कन्विंस करता है, आप समझ लेते हो कि कनाडा जाना इजी है, और वो खुद नहीं गया होता है। तो ये चीज़ें ध्यान में रखो कि वो खुद क्यों नहीं गया, ठीक है। और इसी के बेसिस के ऊपर आज का टॉपिक है, तो ध्यान से सुनिए कि रियलिटी क्या है, गवर्नमेंट ऑफ कनाडा की एक्सपेक्टेशन क्या है और आप कहाँ पे स्टैंड करते हो, ठीक है। तो बेसिकली जब ये मुझे पता चलता है कि किसी कॉर्पोरेट ऑफिस में आपके साथ आ, आ, ये आ, जो सेल्स एजेंट होता है, उन्होंने आपको ह्यूज प्रॉमिस किए होते हैं कि ओके हम express entry में करवा देंगे, आपको PNP भी साइमल्टेनियसली करेंगे, आपको जॉब ऑफर भी दे देंगे, है ना, आपका ये बहुत आसान है, हमने बहुत सारे एक्सपीरियंस, हमारा बहुत सारा एक्सपीरियंस स्टाफ है, हमने बहुत सारे काम किए हैं, ठीक है, आप सो एंड सो अमाउंट यहाँ पे डिपॉजिट करो, ठीक है। तो होता क्या है कि आपकी क्वालिफिकेशन ऑलरेडी होती है, आपके पास इंग्लिश अच्छी होती है, आपकी अच्छी जॉब होती है, ये तो आपके खुद के क्वालिफिकेशंस होते हैं, ठीक है। तो आपको एक खुद का एक सेल्फ कॉन्फिडेंस भी होता है कि मेरा हो जाएगा। फिर ये एड वर्क करता है कि तुम कनाडा कितना इजी है, वो एड्स का हमारे दिमाग के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर आ जाता है। एड्स हमारे ऑब्वियसली किसी भी चीज़ को हम अगर सर्च करते हैं, अगर कोई एड्स हमारे सामने आ जाती है तो डेफिनेटली हम उसके ऊपर बिलीव करना कर, कर सकते हैं, करना चालू करते हैं, ये नेचुरल है। और फिर ये सेल्स कंसल्टेंट सेल्स कंसल्टेंट होते हैं ना, वो भी आपको फिर इस तरीके से कन्विंस करते हैं और आप खुश हो जाते हो। और फिर आप जो भी अमाउंट वो बोलते हो आप उनसे एग्रीमेंट साइन करते हो, अमाउंट पे करते हो और फिर वेट करते हो कि नेक्स्ट ड्रॉ में मेरा ड्रॉ में मेरा आईटीए आ जाए, है ना। फिर ड्रॉ के बाद ड्रॉ, ड्रॉ के बाद ड्रॉ, ड्रॉ के बाद ड्रॉ निकल जाता है। आपके होते हैं थ्री थ्री एटी पॉइंट्स या four hundred and twenty points, draw तो कभी नीचे आता नहीं है, है ना। फिर आपकी कभी आईटीए आती नहीं है। तो this this is the way, this is the way you get more frustration. Okay, तो अभी हम सोचेंगे कि बेसिकली express entry की गवर्नमेंट की गवर्नमेंट ने ये जब चालू किया प्रोग्राम, तो गवर्नमेंट ने किस तरीके से ये प्रोग्राम चालू किया, क्या इसमें इंटेंशन थी।
तो ट्वेंटी फिफ्टीन में 2015 में जब गवर्नमेंट ने ये प्रोग्राम चालू किया, उससे पहले एक पॉइंट सिस्टम था जो अभी भी फेडरल स्किल वर्कर में अभी भी वो काम करता है, point system initial eligibility check करने के लिए। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा तो आपको पता चलेगा कि क्या, किस तरीके से काम होता है। तो FSW जो प्रोग्राम है federal skill worker, express entry से पहले ये एप्लीकेशंस जाती थी, पेपर एप्लीकेशंस, ओके। तो इस एप्लीकेशंस में क्या होता था कि जिसके भी आउट ऑफ 100 67 पॉइंट बनते हैं, that person is qualified to come to Canada on a PR basis, okay. तो उसमें 6 सिलेक्शन फैक्टर होते हैं, वो based, based on your age, education, experience, English proficiency, okay, adaptability and job offer, okay. ये six selection, six selection factors होते हैं जो कि अगर देखा जाए तो उसमें ये 6 सिलेक्शन फैक्टर में हर एक को पॉइंट दिए जाते हैं, ठीक है। तो आउट ऑफ ये 6 सिलेक्शन फैक्टर के टोटल 100 पॉइंट्स होते हैं और उसमें आपको 67 पॉइंट्स को क्रॉस करना होता है, ठीक है। तो कोई भी बंदा, कोई भी पर्सन जो कि ग्रेजुएट है, ठीक है, जो कि ग्रेजुएट है, जिसको एक दो, एक दो साल की एक्सपीरियंस है, जिसकी आईएलटीएस में 6 बैंड स्कोर हो जाते हैं, ओके, तो वो सारे बंदों की एटलीस्ट 67 पॉइंट तो आराम से बन जाते हैं। तो अगर कोई पर्सन जस्ट कॉलेज से पास आउट है, एक साल का एक्सपीरियंस है, ओके, थोड़ी सी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी है, तो वो भी क्वालिफाइड होता है। और जो बंदा 10 साल से उसके फील्ड में मास्टरी की है उसने, और 10 साल में उसके फील्ड में उसने टॉप अचीवमेंट्स की है, स्किल सेट बहुत ही ज़्यादा है, वो भी क्वालिफाइड होता है। तो ये ड्रॉबैक था प्रीवियस, प्रीवियस, एप्लीकेशंस में, PR एप्लीकेशंस में, FSW में ये ड्रॉबैक था कि सारे क्वालिफाइड होते थे, डजेंट मैटर कि बंदा, बंदे ने जस्ट 67 पॉइंट पे हो या उसके 99 पॉइंट हो, दोनों एक ही क्वालिफाइड थे। First in first out, first in first out means तुम्हारी एप्लीकेशन पहले चली गई है तो आपकी एप्लीकेशन पहले प्रोसेस हो जाएगी, उसके बाद दूसरे बंदे की। अगर किसी के 90 पॉइंट्स है, उसने एप्लीकेशन बाद में भेजी है, और किसी ने एप्लीकेशन 67 पॉइंट पे पहले भेजी है, तो पहला जो 67 पॉइंट है जिसकी क्वालिफिकेशन कम भी हो उसको प्रायोरिटी मिल जाती थी। ये ड्रॉबैक था। गवर्नमेंट ऑफ कनाडा ने इसको हटाने के लिए 67 पॉइंट्स का क्राइटेरिया तो रखा कि मिनिमम इतनी क्वालिफिकेशन तो होनी चाहिए ही चाहिए, ठीक है। लेकिन फिर उन्होंने ये दिखाया कि ये जब 67 के जो लोग हैं वो पूल में जाएंगे और उसमें से जो टॉप क्वालिफाइड है, समझे कि उसमें से जो अच्छे वेल क्वालिफाइड है उनको हम सिलेक्ट करेंगे, और इसके वजह से उन्होंने express entry किया। तो 67 पॉइंट्स आपको इंटर करने के लिए पूल में है जो कि सब जन करते हैं, ओके। और उसके बाद जो कि टॉप स्कोरर है वो CRS के जो 1200 पॉइंट्स है उसमें से जो टॉप स्कोरर है उनको वो इनविटेशन करते हैं, देते हैं और बोलते हैं कि तुम अप्लाई करो, हम आपको PR देंगे, और उनकी PR छः महीने में हो जाती है। अभी हम हमने ये देखना है कि ये जो CRS score में हम कहाँ पे है, ठीक है। अभी देखो, मैंने आपको ये बताया था कि सारे लोग 67 पॉइंट से क्वालिफाइड है, ठीक है। तो इतने सारे लोग अगर पूल में है तो सोचो कि इंडिया में हर एक दूसरे लड़के ने एमबीए की होती है। मेट्रो सिटीज में मोस्टली, अभी भी, अभी विलेज साइड पे भी, गांव में भी इंग्लिश मीडियम स्कूल से लड़के पास आउट होते हैं। इंडिया की ओवरऑल, इंडिया की जो इंग्लिश लैंग्वेज की प्रोफिशिएंसी है that's consider high, very high level throughout the world, because we have British culture, ठीक है। तो इंडिया, इंडियंस की इंग्लिश बहुत ही अच्छी होती है, ठीक है। तो हर एक बंदा छः बैंड स्कोर तो लेके ही आता है, ठीक है। इजी है, कोई इसमें कोई डिफिकल्ट नहीं है। उनकी एजुकेशन ग्रेड वन से लेके ग्रेड ट्वेल्व तक, उसके बाद कॉलेज, उसके बाद जो भी है जॉब, सारी इंग्लिश में होती है। तो फिर कोई प्रॉब्लम होती ही नहीं है इंडियंस को कि मिनिमम स्कोर लेके आए, ठीक है। तो सोचिए, हर एक बंदा एमबीए के साथ, मास्टर्स के साथ पूल में है, उसकी आईएलटीएस भी इक्विवेलेंट हो जाती है। और express entry में आपको मैक्सिमम तीन तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। तो express entry में अगर आपको मैक्सिमम तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए तो कितने सारे बंदे हैं, कितने सारे लोग हैं जो इंडिया में है विद थ्री इयर्स एक्सपीरियंस, वो भी पूल में है, ठीक है। तो इंग्लिश, एजुकेशन, एक्सपीरियंस, ये सारी चीज़ें अगर आपकी एक लेवल पे है तो ये एक लेवल के बंदे अगर पूल में है तो देयर इज अ कंपटीशन, ठीक है। तो फिर वो कंपटीशन में जो टॉप करेगा, सारे एक कंपटीशन में, तो सारों के पॉइंट 350, 380 तक बन बन ही जाते हैं। तो उसमें ये कंपटीशन में जो अगर आप टॉप करोगे तो ही आपको PR मिलेगी। और गवर्नमेंट को भी वही चाहिए कि हमने सारे लोगों को तो लेना नहीं है, हमने तो टॉप स्किल को लेनी है, अच्छे प्रोफेशनल को लेनी है जो कि उनके कैनेडियन इकोनॉमी को बूस्ट करें। तो ये सोचो कि अगर आप express entry में प्रोफाइल डालते हो कि वेयर आर यू स्टैंडिंग, और इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ कनाडा के वेबसाइट पे एक टूल है, CRS टूल, उसमें जाओ, उसमें देखो कि where are you standing. Most people जो भी बैचलर्स के साथ आते हैं या मास्टर्स के साथ आते हैं, अगर सिंगल बंदा है, अच्छी आईएलटीएस है, eight triple seven band score है, एट ट्रिपल सेवन से हमें nine C L B, C L B मिलता है, आपको ये सारी चीज़ें पता भी होगी। तो उनके four fifty, four fifty four, four, four fifty five, four sixty point तक पॉइंट जाते हैं, ठीक है। फोर सिक्सटी के ऊपर बहुत ही कम लोगों के पॉइंट जाते हैं, तो और C R S score four sixty के नीचे आ नहीं रहा है। तो जितने भी लोग हैं सोचे कि किसी भी एजेंट को या कंसल्टेंट को इसके लिए पैसे देने की जरूरत नहीं है, आपके पॉइंट आप खुद कैलकुलेट करें, ठीक है। सारी इंफॉर्मेशन जेन्युइनली डालें, किसी, अ, किसी भी पॉइंट्स को ट्रिगर ना करें, ठीक है, क्योंकि आप जो पॉइंट आप क्लेम करोगे आपको उसको एविडेंस, एविडेंशियल प्रूफ देना होता है। तो express entry में जाएँ, खुद सर्च करें, खुद देखें कि कहाँ पे हम स्टैंड कर रहे हैं। अगर आपको लगता है कि आप 450, 460, 480 पॉइंट्स के पास जाए, इवन 430 के ऊपर जाते हो आप, तो भी there are chances we can do something और the agents can do something. लेकिन अगर आपके पॉइंट 430 के नीचे है तो सोचो कि आपको एजेंट के पास जाने की जरूरत नहीं है। आप फिगर आउट करो कि मैं 450, 430 पॉइंट्स तक या 470, 480 पॉइंट्स तक कैसे जाऊँ, खुद से करो, ठीक है। मैं इसमें एक एग्जांपल देता हूँ ये होता क्या है, ठीक है। देखो, मैंने ना आज एक स्टोरी पढ़ी थी, ठीक है। एक, एक बंदे को है ना, ट्रैप में लोग कैसे फंसते हैं, ठीक है। तो अगर किसी बंदे के पास थाली लेके खाना, खाना रखा थाली में और इसके पास थाली लेके गए, तो बंदा इतना लेजी होता है ना, वो बोलता है कि यार मैं नहीं खा पाऊँगा, मैं बहुत टायर्ड हूँ, मुझे खिला दो, ठीक है। तो अगर बंदे को खुद को खाना है तो खुद खाए, वो बोलेगा नहीं मुझे खिला दो। तो इसका बेनिफिट लेते हैं लोग कि आप जाते हो कंसल्टेंट के पास, बोलते हैं कि तुम मेरा करवा दो, पैसे मैं तुमको दे दूँगा, तुम मेरा काम करवा दो, मुझे कनाडा जाना है, तुम मुझे किसी भी हालत में कनाडा लेके जाओ। तो वो एजेंट्स, वो सेल्स एजेंट बोलता है आपको कि भाई तू कुछ ना कर, हम आपका सारा काम करेंगे, बहुत सारा एक्सपीरियंस है, मुझे बस पैसे दे दे, ठीक है। और फिर तुम पैसे देने का तो कुछ नहीं होता है क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है। तो यही है ट्रैप। तो हमने अभी देखा कि express entry कॉम्पिटिटिव है, जिसके ज़्यादा पॉइंट्स है वो कनाडा इजीली आ सकता है, ठीक है। तो कितने पॉइंट्स चाहिए? 470 एंड अबव जिसके पॉइंट्स है, जिनकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्किल्स है, जिनके पॉइंट्स 470 एंड अबव बन रहे हैं, तो वो डेफिनेटली वो आ सकते हैं without any help, without any, uh, problem. They come to Canada 6-8 months के दौरान वो आ सकते हैं। हम उनके लिए बात कर रहे हैं, हम उनके प्रोफाइल के लिए बात कर रहे हैं जिनकी प्रोफाइल्स में 350 से लेके अराउंड 450, 460 के पॉइंट्स है, जो कि जिनका CRS cut off meet नहीं होता है और उसके बिलो जिनके पॉइंट हैं, हम उनके लिए बात कर रहे हैं। और वही बहुत, बहुतांश लोग हैं, वही मोस्टली वही कैंडिडेट्स है कि जिनके पॉइंट्स नहीं बन रहे हैं, और उनके लिए ये सेशन है कि express entry क्या है, कैसे वर्कआउट करती है, ठीक है। अगर किसी के 350 पॉइंट्स है तो मैं उनको बोलता हूँ कि भाई देख, तेरे पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है किसी भी तरीके से, तो अगर कनाडा आ सकता है तो आ जा, जॉब पे आ जाए या किसी स्टडी के लिए आ जाए, तो आपको फिर with in Canada options open हो जाते हैं, एक आपको PNP एक्सप्लोर हो जाती है, तो पॉसिबिलिटी है। तुम अगर तुम्हारे पास CRS score कम है तो प्लीज़ चेक कीजिए कि हम किस तरीके से कनाडा इंटर करें। एक बार एंट्री करें तो बहुत सारे ऑप्शन ओपन है उनके लिए।
तो जब उनसे ये बातें होती है तो थोड़ा सा उनका ये होता है कि नहीं, मैं मुझे डायरेक्टली PR पे आना है, ठीक है। तो मैं समझ सकता हूँ कि जिनके पॉइंट्स 430 एंड अबव है, 420 एंड अबव है, 400, 400 एंड अबव है, तो उनके लिए डेफिनेटली ऑप्शन बन सकती है डायरेक्टली PR आने के लिए। लेकिन जिनके पॉइंट 350 है, उन्होंने भी खुद ने सोचना चाहिए कि where are I am standing right now और मुझे क्या पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो जिनके भी पॉइंट CRS से CRS cut off के नीचे होते हैं तो उनको बहुत सारी ऑप्शन दी जाती है लोगों से कि तुम, तुम जॉब ऑफर ले लो, डायरेक्ट PR पॉसिबल है, तुम जॉब ऑफर ले लो, डायरेक्ट PR पॉसिबल है, तुम PNP ले लो, ये उनको सजेस्ट, सजेस्ट किया जाता है, ठीक है। अभी Reality क्या है, एक तो बात यह है कि जॉब इतनी आसानी से मिलती है, तो डेफिनेटली उसका आंसर नो है कि जो पहले तो जॉब मिलती नहीं है, दूसरी चीज़ ये होती है और उसमें फिल्टर हो जाता है कि आपको आपके फील्ड में जॉब चाहिए होती है, ठीक है, तो वो भी डिफिकल्ट है, राइट। तो पहले पर, पहले तो किसी भी कंट्री, अगर हम इंडिया में हैं तो इंडिया में भी अच्छी जॉब मिलना बहुत मुश्किल है, ठीक है। तुम इंडिया के सिटीजन हो, तुम्हारे इंडिया के क्रेडेंशियल्स है, तो तुम्हें इंडिया में अच्छी job at the initial stage, तुम कनाडा में आओगे तो इनिशियल स्टेज पे आओगे ना, तो इंडिया में भी इनिशियल स्टेज पे अच्छी जॉब मिलना बहुत मुश्किल है। तो तुम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अब्रॉड में आपको अच्छी जॉब मिलेगी इमीडिएटली? तो जॉब मिलना पहले तो बहुत मुश्किल है, ठीक है। अगर जॉब मिल भी जाती है ना, तो हमें आपके पॉइंट्स को, अ, सेटल करने के लिए, आपको पॉइंट को इंक्रीज करने के लिए आपके फील्ड में जॉब होनी चाहिए। तो आपके, आपकी मार्केटिंग फील्ड हो, फाइनेंस फील्ड हो, IT की फील्ड हो, तो उसमें जब तो आपके ये फिल्टर होके ऑप्शंस बहुत कम हो जाते हैं। और तीसरी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जिस एजेंसी के साथ काम करते हो उस एजेंसी के पास आपके प्रोफाइल में बहुत सारे एप्लीकांट है, तो अगर जॉब्स ही कम अवेलेबल है और उनके पास ये जो कैंडिडेट्स है उनकी लाइन लगी हुई है, तो वो किस किस को जॉब देंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली बहुत डिफिकल्ट टास्क है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि ये इम्पॉसिबल है, ये पास ये इम्पॉसिबल नहीं है, ये डिफिकल्ट है, ठीक है, लेकिन ये आसान भी तो नहीं है, ठीक है। तो देखिए, अगर आपको जॉब चाहिए तो आपने लॉजिकली सोचना है कि जॉब मिलती नहीं है। जॉब मिलने के लिए एक प्रॉपर तरीके से काम करेंगे तो डेफिनेटली जॉब मिल जाएगी। लेकिन अगर आपको वो बोलते कि आपको डायरेक्टली PR हो जाएगा, आपके इतने पॉइंट्स हो रहे हैं, मैं जॉब ऑफर दे दूंगा, उसके 50 पॉइंट्स बढ़ जाएंगे, या फिर आपको PNP के 600 पॉइंट मिल जाएंगे, तो ये चीज़ें देखो कि पॉसिबल नहीं है। तो बेसिकली अभी तक मैं ये आपको समझा रहा था कि express entry के सिस्टम के प्रिंसिपल्स क्या है, बेसिक उसका जो स्ट्रक्चर है वो किस तरीके से है और आप कहाँ पे स्टैंड करते हो। तो बेसिकली मेरा, अम, आपको ये बताने का इरादा था कि नॉलेज is power. अगर आपको ये सारी प्रोसीजर के बारे में अगर आपको पता चलेगा तो आपको डिसीजन लेना ईजी हो जाएगा। आपको पता चलेगा कि आपका एजेंट, आपका कंसल्टेंट जो आपके लिए काम कर रहा है वो काम सही तरीके से सही रास्ते पे जा रहा है या नहीं जा रहा है।
तो इस प्रोसीजर को देखिए कि आप कहाँ पे स्टैंड करें, एनालाइज कीजिए और फिर फिर इन्फॉर्म डिसीजन लीजिए कि हमें कंसल्टेंट को, कंसल्टेंट के पास जाना है, कौन से स्टेज पे जाना है, अभी जाना ज़रूरी है कि बाद में जाना ज़रूरी है, कौन से लेवल पे हमने उसकी असिस्टेंस लेनी है। तो ये सारी तरीके, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको definitely it's a information age, तो आपको ये सारी इंफॉर्मेशन आपको गूगल पे मिल जाती है, तो उसको यूज़ करिए और फिर विदाउट एनी रीज़न किसी को पैसे ना दे। अगर तुम किसी को पैसे देते हो और आपको नॉलेज नहीं है तो उन्होंने तो आपसे पैसे लेने ही लेने हैं। अगर आपको नॉलेज है तो आपको किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। यही आज का टॉपिक था कि सिस्टम को समझें। मैंने आज जो भी बातें की है थोड़ी सी डिफरेंट तरीके से की है। मेरा कहने का ये मतलब है कि express entry आसान नहीं है। अगर आपको बिल्कुल नॉलेज नहीं है तो ये बिल्कुल आसान नहीं है, लेकिन ये डिफ़िकल्ट भी नहीं है। अगर आपको इसमें पूरी नॉलेज है या कंसिडरेबल नॉलेज है तो ये डिफ़िकल्ट भी नहीं है, ठीक है। It's not very difficult. अगर आपको नॉलेज है, आपको पता चलता है कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो, उसको एनालाइज करें और फिर उससे आपकी गोल बनाए कि ओके मैं यहाँ पे लैग कर रहा हूँ, मुझे ये तरीके से जाना है, इस इस स्टेप पे मुझे ये चीज़ करनी है। अगर आपको नॉलेज है तो ये बहुत ईजी है। लोग आ रहे हैं कनाडा, लोग आ रहे हैं, अगर वो क्वालिफाइड है, अगर आपके पास प्रॉपरली क्वालिफिकेशन है तो सिर्फ अपने मोर देन एवरेज होना है किसी भी आपके जो कॉम्पिटिटर से, कॉम्पिटिटर से, अदर कैंडिडेट से, उनसे मोर देन एवरेज होना है तो आपके लिए ईजी है, लेकिन आपको इसके लिए नॉलेज चाहिए। तो ये कम्प्लीटली आसान नहीं है, लेकिन एकदम डिफिकल्ट भी नहीं है। होपफुली ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको किसी भी तरीके से कोई भी क्वेश्चंस है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए and I will be happy to answer all of them. Have a nice day, bye.